हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं YLE Electronics. और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको होम थिएटर टावर का फुल वायरिंग करके दिखाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं होम थिएटर टावर का जो फ्रंट का ये पैनल होता है वो रखा है मैंने, और होम थिएटर का बोर्ड, और यहाँ पे आर सी ए सॉकेट जो कि फोर चैनल वाला लगा होता है। तो होम थिएटर टावर का कैबिनेट मैंने इसलिए नहीं रखा दोस्तों क्योंकि उसका लंबाई ज़्यादा होता है और वो मेरे टेबल पर वो परफेक्ट नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने यहाँ पे उसका पैनल निकाल लिया है और उसका बोर्ड और ये आर सी ए सॉकेट और उसके साथ जो स्पीकर होता है सैटेलाइट स्पीकर वो तो बॉक्स में ही सेट होता है और सब वूफर भी बॉक्स में सेट होता है। तो उसका कनेक्शन मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा कि आपका जो सैटेलाइट का स्पीकर जो है लेफ्ट और राइट कहाँ पे कनेक्शन होगा और सब वूफर का कहाँ से कनेक्शन होगा, ठीक है। इसलिए मैंने वहाँ पे इस कैबिनेट को हटा दिया है और डायरेक्ट मैंने जो मेन मेन चीज़ है उसको मैंने यहाँ से बॉडी से निकाल कर और वायरिंग करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे जो फ्रंट पैनल आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये होम थिएटर टावर में ऊपर की ओर लगा होता है जिसमें एक वॉल्यूम होता है जो कि डुअल चैनल का होता है, और यहाँ पे हमारा जो बेस कंट्रोल के, के लिए यहाँ पे पोटेंशियोमीटर लगा होता है जो कि सिंगल चैनल के लिए होता है। तो इसके ऊपर जो देख सकते हैं ये हमारा ऑडियो मॉड्यूल लगा हुआ है जो कि नॉर्मली यहाँ पे बैक साइड से देख सकते हैं मार्केट में जो पैनल मिलता है वही पैनल इसमें सेट कर दिया गया है, बस इसका मॉडिफाई करके यहाँ पे इसको स्क्वायर टाइप का बना दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पैनल में कुछ इस प्रकार से इसमें दो पोटेंशियोमीटर लगे हैं, जो कि नीचे वाले जो पोटेंशियोमीटर देखते हैं दोस्तों ये हमारा तीन पिन का है जो कि सबवूफर को कंट्रोल करेगा, और ऊपर वाला जो हमारा सौ के का ये डुअल चैनल का जो पोटेंशियोमीटर लगा है दोस्तों ये हमारा सैटेलाइट स्पीकर को कंट्रोल करेगा, ठीक है, जो कि लेफ्ट राइट होता है। और यहाँ पे इस वॉल्यूम में लुकिंग बढ़ाने के लिए जो यहाँ पे डिस्को लाइट जो आर जी बी एल ई डी बोल सकते हो वो यहाँ पे लगाया हुआ है, और साथ ही ऊपर एक हमारा सिंपल सा ब्लूटूथ पैनल लगा दिया गया है, ठीक है, बाकी इसमें कुछ है नहीं। और उसके साथ यहाँ पे जो बोर्ड यूज किया गया दोस्तों 2.1 का ये होम थिएटर बोर्ड है, जिसको टावर में भी यूज किया जाता है और होम थिएटर में भी यूज किया जाता है। और साथ में अठहत्तर जीरो पाँच वोल्टेज रेगुलेटर भी दिया गया है इसमें, क्योंकि यहाँ पे इसको अठहत्तर जीरो पाँच से हमारा वोल्टेज रेगुलेटर करके पाँच वोल्ट इस पैनल को देगा तब हमारे पैनल ऑपरेट होगा, ठीक है। सभी में ये नहीं रहता है तो अलग से भी इसका कनेक्शन कर दिया जाता है। तो यहाँ पे जो तीन आईसी इसमें देख रहे हैं दोस्तों, तो इसमें जो आईसी का जो नंबर है टी डी एफ बीस तीस है, और साथ में यहाँ पे जो आईसी लगा होता है लो पास फिल्टर के लिए यहाँ पे पैंतालीस अंठावन लगाया गया है। और यहाँ पे दो आईसी जो है हमारा सैटेलाइट स्पीकर के लिए यूज किया गया है, और ये थर्ड नंबर का जो आईसी हमारा सबवूफर को कंट्रोल करने के लिए किया गया है। तो हमारा जो होम थिएटर टावर का जो कैबिनेट होता है उसमें दो स्पीकर फ्रंट में रहेगा और एक सबवूफर जो हमारा पाँच इंच का है वो साइड में रहेगा, जो कि वो हमारा सबवूफर होता है और जिसका काम होता है सिर्फ हमारा बेस देना। और जो छोटा छोटा स्पीकर देखते हैं दोस्तों दो लगा होता है, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं दोस्तों, वो हमारा सैटेलाइट स्पीकर का होता है जिससे हमारा साउंड को आउटपुट करता है। और उस होम थिएटर टावर के बैक में हमारा फोर चैनल का ये आरसीए सॉकेट लगा होता है, जिसमें हमारा दो ऑडियो इनपुट होता है, जिसमें हम किसी भी टीवी, मोबाइल या किसी भी ऑडियो रिसीवर से हम इसको इनपुट देकर इसमें ऑक्स मोड पर डाल के इसमें हम सॉन्ग प्ले कर सकते हैं। दो आर सी एस सॉकेट का काम किया दोस्तों कि इसमें आउटपुट इसमें दे दिया गया रहता है, जिससे आप एक्स्ट्रा स्पीकर भी इसमें कनेक्ट कर सकते हो। हालांकि होम थिएटर टावर के कैबिनेट में भी दो स्पीकर रहता है, लेकिन एक्स्ट्रा आप इस पर उसी साइज के तीन इंच का जो स्पीकर होता है दो आप इस पर ऐड कर सकते हो। तो ये आपका चार सैटेलाइट स्पीकर बहुत अच्छा से काम कर जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम सबसे पहले यहाँ पे इस पैनल के अंदर जो जितना वायरिंग होता है उसका कनेक्शन कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम कनेक्शन करेंगे ऑडियो इनपुट का। तो ऑडियो इनपुट का कनेक्शन करने के लिए दोस्तों यहाँ पे हम इसका जो सॉकेट होता है कुछ इस प्रकार का वो लेंगे और यहाँ पे डाल देंगे, जिससे हमारे यहाँ से ऑडियो आउटपुट करेगा। तो यहाँ पे आप देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे फोर पिन वाला यहाँ पे सॉकेट बना हुआ है, तो आप देख लीजिए कि आपका एंटीना का कौन है, लेफ्ट राइट और ग्राउंड का कौन है। कई बार क्या होता है कि इस फोर चैनल में बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं और यहाँ पे इसको उल्टा लगा लेते हैं इस प्रकार से, जो हमारा यहाँ पे ये एंटीना का ये प्रिंट दिख रहा है, ठीक है। तो आपको अच्छे से देखकर उसको लगाना है जहाँ पे आपका लेफ्ट राइट और ग्राउंड होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रकार से लगा लेने के बाद दोस्तों इस पिन में जो हमारा तीन वायर निकलता है, तो बीच वाला हमेशा इसका ग्राउंड होता है और बाकी ये दोनों हमारा लेफ्ट राइट होता है। तो इस लेफ्ट राइट को क्या करेंगे दोस्तों कि जो हमारा पोटेंशियोमीटर है, तो पोटेंशियोमीटर हमारा कुछ इस प्रकार से लगा होगा। तो मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि जो आपका पोटेंशियोमीटर का तीसरा नंबर पिन है, जो कि ये दोनों है, वो आपस में शॉर्ट रहेगा, क्योंकि ये दोनों पिन हमारा एक साथ शॉर्ट होकर ग्राउंड हो जाता है और बीच वाला दोनों ये वाला और ये वाला हमारा आउटपुट होता है। और ये जो फर्स्ट वाला पिन होता है ऊपर और नीचे, ये हमारा ऑडियो इनपुट होता है। तो जब हम इसमें ऑडियो इनपुट देंगे लेफ्ट और राइट, तो बीच में से हमारा लेफ्ट राइट आउटपुट निकलेगा और इसमें हमारा ग्राउंड चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा इस मॉड्यूल से लेफ्ट और राइट पिन आता है, तो उसको हम सिंपली इस पोटेंशियोमीटर के फर्स्ट नंबर पिन में ऊपर और नीचे वाले पिन में इसका हम कनेक्शन कर देंगे, जिससे क्या होगा कि इसको एक नंबर पिन से हमारा ऑडियो इनपुट इसमें मिल जाएगा। तो यहाँ पे लेफ्ट राइट को मैंने पहला नंबर पिन में ऊपर और नीचे करके कर दिया है, जो कि लेफ्ट राइट है। और ये बीच वाला पिन जो बता बचा दोस्तों, उसको हम यहाँ पे इस ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे इस पोटेंशियोमीटर के ग्राउंड वाले में कनेक्ट कर देंगे और उसके बाद यहाँ पे तीन वायर निकलेगा। तो एक वायर मैं इस ग्राउंड से लूँगा और दो वायर इस दोनों पोटेंशियोमीटर के बीच वाले पिन से लूँगा, जो कि लेफ्ट राइट आउटपुट करेगा और साथ में ये ग्राउंड होगा। तो, तो तीन वायर हमारा यहाँ से आउटपुट होगा, ठीक है।
तो दोस्तों मैंने यहाँ पे तीन वायर ले लिया है। तो इसमें जो वायर का जो आ, कलर है ये कोई भी सभी ले सकते हैं आप। तो मैं यहाँ पे येलो कलर को ग्राउंड के साथ यूज करने वाला हूँ और बाकी ये जो दोनों हमारा रेड और ऑरेंज कलर का है वो लेफ्ट राइट आउटपुट के लिए मैं यूज करने वाला हूँ। ठीक है, आप चाहे तो बीच वाले को भी ग्राउंड कर सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो इसमें ये येलो कलर का वायर है तो मैं इसको ग्राउंड में करूँगा और ये दोनों को मैं लेफ्ट राइट के साथ कनेक्ट करूँगा। तो चलिए यहाँ पे हम किस प्रकार से इसको करते हैं कनेक्ट वो दिखाते हैं। तो जो मैंने येलो वाला वायर रखा था उसको मैं ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर दूंगा, जिससे हमें सिंपली पता चल सके कि ये हमारा ग्राउंड है। तो इस प्रकार से मैंने एक वायर को ग्राउंड में कनेक्ट कर लिया है और ये जो दोनों वायर हमारा बचा दोस्तों उस पोटेंशियोमीटर के ऊपर और नीचे वाले में हम बीच वाले पिन में कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने इस बीच वाले पिन में मैंने कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद ये दोस्तों हमारा तीन वायर निकल गया है, जो कि हमारा यहाँ पे लेफ्ट राइट और ग्राउंड का यहाँ पे आउटपुट करता है। तो सिंपली ये बोर्ड में चला जाएगा और उसके बाद ये हम इसको ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों कि यहाँ पे एलईडी हमारा लगा हुआ है उसको इस वायर के साथ कनेक्ट कर देंगे। तो हम क्या करेंगे दोस्तों कि यहाँ पे जो कनेक्टर है हमारा उसको यहाँ पे सिंपली लगा देंगे इस प्रकार से और देख लेंगे कि कौन सा हमारा माइनस और प्लस है, क्योंकि यहाँ पे लिखा होता है, देख सकते हैं ये इस साइड से मेमोरी कार्ड के बैक साइड से पाँच वोल्ट लिखा हुआ है, पाँच वोल्ट और जीएनडी। तो ये वाला जो पिन है दोस्तों हमारा पाँच वोल्ट है और ये वाला पिन है जो कि हमारा जीएनडी है। तो इस इस पिन को हम सिंपली यहाँ पे इस एलईडी वाले पे कनेक्ट कर देंगे। तो एलईडी वाले पे हम कैसे पता करेंगे कि हमारा इसमें कौन सा माइनस है और कौन सा प्लस है। तो इसमें आप ध्यान से देखिएगा तो एलईडी के एक साइड हमारा कटा हुआ होता है, तो यहाँ पे जो कटा हुआ है एक साइड से वो हमारा माइनस है और जो यहाँ पे पूरा राउंड है वो हमारा प्लस है। तो इसको हम क्या करेंगे कि इसको हम इस एलईडी वाले के पिन में कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे ये प्लस का हो गया और ये माइनस का हो गया। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे एलईडी का कनेक्शन इस पिन में लेके इसमें डाल देना है। यहाँ पे एलईडी को मैंने कर दिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे कि पाँच वोल्ट सप्लाई के लिए मैं यहाँ पे दो वायर यूज करूँगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे दो वायर ले लिया है। तो इस कार्ड में पाँच वोल्ट सप्लाई देने के लिए मैं यहाँ से वायर लूँगा। तो इसमें आपको क्या करना है दोस्तों कि आप चाहे तो यहाँ से भी ले सकते हो, लेकिन मैं यहाँ से नहीं लूँगा। इसके डायरेक्ट मैं यहाँ पे बोर्ड से लेने वाला हूँ और बोर्ड से लेने के लिए हमें प्रिंट की ज़रूरत होगी। तो प्रिंट के जगह पर यहाँ पे स्क्रू लगा हुआ है, ठीक है, तो इसको हम हटा लेंगे और डायरेक्ट हमारा जो यहाँ पे पिन देख रहे हैं ये वाला पिन, ठीक है, यहाँ पे आपको जहाँ पे पाँच वोल्ट का ये लिखा होता है उसमें करेंगे प्लस का और इसके मेमोरी वाले के ऊपर हम कर देंगे माइनस का, ठीक है। और मैंने डायरेक्ट यहाँ पे किस लिए नहीं किया दोस्तों वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, तो आप वीडियो में बने रहिए। तो मैं सिंपली यहाँ पे पाँच वोल्ट के लिए मैं यहाँ से एक वायर को ले लेता हूँ और जो ग्राउंड वाला है उसको मैं यहाँ पे इस मेमोरी कार्ड के बॉडी से ले लूँगा, जो कि हमारा ग्राउंड हो जाएगा।
तो यहाँ पे इस प्रकार से मैंने पाँच वोल्ट सप्लाई के लिए इस कार्ड के लिए कार्ड के लिए मैंने यहाँ से वायर निकाल लिया है और फिर से हम स्क्रू को लगा देंगे इस प्रकार से इस पाई को रख के स्क्रू के ज़रिए। तो यहाँ पे हमारा ये पाँच वोल्ट सप्लाई के लिए ये कार्ड का ये हो चुका है। और दोस्तों मैंने इसको डायरेक्ट यहाँ से इसलिए नहीं लिया दोस्तों क्योंकि ये आरजीबी कलर यहाँ पे लगा हुआ है। अगर सिंगल कलर का रहता तो हमारा चलता, लेकिन आरजीबी कलर का है यहाँ पे। यहाँ से हम इस वायर को लेते और बोर्ड में देते तो जैसे आरजीबी अपना कलर चेंज करता उससे जो कलर का जो इफ़ेक्ट होता है वो दोस्तों हमारा साउंड में थोड़ा नॉइस के रूप में आ जाता है, ठीक है। इसलिए मैंने इसको यहाँ से लिया है और डायरेक्ट मैंने यहाँ से नहीं लिया है, ठीक है। ये तो होगा हमारा ऑडियो आउटपुट का, ये हमारा पाँच वोल्ट सप्लाई का। उसके बाद हम लेंगे यहाँ पे बेस कंट्रोल करने के लिए यहाँ से हम तीन वायर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने बेस कंट्रोल के पोटेंशियोमीटर में कनेक्ट करने के लिए मैंने यहाँ पे तीन वायर ले लिया है और सिंपली यहाँ पे हम इसको कनेक्ट कर देंगे तीन वायर को। तो यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर लिया है। तो दोस्तों ये हमारा हो गया बेस के लिए, ये हमारा ऑडियो इनपुट हो गया और ये हमारा पाँच वोल्ट सप्लाई के लिए हो गया। तो इतना आपको कर लेना है। तो आपको दोस्तों इसमें इतना बड़ा वायर कनेक्ट नहीं करना है, आपको इससे ज़्यादा करना होगा क्योंकि होम थिएटर टावर का लंबाई ज़्यादा होता है। तो मैंने आपको प्रैक्टिकली यहाँ पे वायरिंग सिखाने के लिए मैंने छोटा वायर किया है। आप अपने कैबिनेट के हिसाब से इसमें वायर को रख सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से कर लेना है। उसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों कि इस सभी वायर को हम इस बोर्ड के साथ कनेक्ट करेंगे। तो चलिए यहाँ पे सभी वायर को मैं इस बोर्ड के साथ कनेक्ट कर लेता हूँ। तो बोर्ड को जस्ट इस साइड हम ऐसे रखते हैं। तो यहाँ पे आपको कुछ पिन दिखेंगे जहाँ पे इसका मैं सोल्डिंग करने वाला हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं C N one, C N two, C N three. जो हमारा सी एन वन है वो हमारा स्पीकर आउटपुट के लिए है, सी एन टू है वो हमारा ऑडियो इनपुट के लिए है, ये हमारा जो सी एन थ्री है ये हमारा पोटेंशियोमीटर जो लगेगा तीन पिन वाला जो कि बेस कंट्रोल करेगा उसके लिए, ठीक है। तो जस्ट हम इसको इस साइड रखेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था सी एन वन में हमारा ऑडियो आउटपुट के लिए यहाँ पे लगेगा और सी एन टू में ऑडियो इनपुट होगा, सी एन थ्री में हमारा यहाँ पे बेस कंट्रोल के लिए पोटेंशियोमीटर लगेगा। तो यहाँ पे तीन पिन बना हुआ है, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, ठीक है। तो सबसे पहले हम कनेक्शन करेंगे इस वाले पिन में जो कि यहाँ पे सी एन टू है, ठीक है। तो सी एन टू में हम क्या करेंगे कि इस पोटेंशियोमीटर का जो बीच वाला पिन से मैंने जो वायर निकाला था तीन पिन, जो कि मैंने येलो वाला को ग्राउंड रखा था और बाकी दोनों वाला को लेफ्ट राइट मैंने रखा था। तो आपको क्या करना है कि सिंपली इसको कनेक्शन इस प्रकार से करना है, मैं आपको जिस प्रकार से दिखा रहा हूँ, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको जो येलो कलर का वायर है आपको इस प्रकार से रखना है जो कि ग्राउंड में चला जाए यहाँ पे, ठीक है। आपको ग्राउंड किस प्रकार से पकड़ना है तो देख सकते हैं यहाँ पे जो तीन पिन बना हुआ है, एक पिन इसका, दो पिन इसका, तीन पिन इसका, तो ये तीन पिन का एक पिन इसमें है और एक तीन पिन का एक पिन इसमें है, तो ये दोनों हमारा ग्राउंड है। तो उसी को देखते हुए तो पोटेंशियोमीटर का जो मैंने दो पिन को एक साथ शॉर्ट किया था और येलो कलर का मैंने ग्राउंड किया था, उसको आपको इसके साथ कनेक्ट कर लेना है। और पोटेंशियोमीटर का जो बीच वाला वायर निकला था हमारे यहाँ पे, जो कि रेड कलर है और ऑरेंज कलर है, उसको आपको इस पिन में जो खाली पिन बचा हुआ है तीन पिन में से, उसी दोनों में आपस में कर देना है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि हमारा ऑरेंज वाला बीच में होना चाहिए और रेड वाला साइड में, आप लेफ्ट राइट किसी में भी दे सकते हो, बस ग्राउंड को आपको ग्राउंड के साथ कनेक्ट करना है। तो मैं फिर भी आपको एक बार दिखा रहा हूँ यहाँ पे कि देख सकते हैं कि यहाँ पे जो येलो वाला कलर जो वायर हमारा ग्राउंड है, तो उसको मैंने इस ग्राउंड वाले के साथ कर, कर दिया है और बाकी जो हमारा लेफ्ट राइट है उसको लेफ्ट राइट के साथ मैंने कर दिया है, ठीक है। और उसके बाद करना क्या है दोस्तों कि जो हमारा यहाँ पे पोटेंशियोमीटर का जो यहाँ पे वायर है जो कि बेस कंट्रोल करेगा, तो इसका जो ग्रीन कलर का वायर है दोस्तों वो हमारा ग्राउंड है और बाकी बीच वाला जो हमारा बेस आउटपुट करेगा और ये जो हमारा पर्पल कलर का है वो हमारा बेस इनपुट करेगा, ठीक है। तो आपको इसको किस प्रकार से कनेक्शन करना है, जैसे कि मैं आपको बताया था कि जहाँ पे हमारा ग्राउंड है जो कि येलो कलर वाला आपको दिख रहा है दोस्तों, वो हमारा ग्राउंड है। और यहाँ पे पोटेंशियोमीटर का जो ये जिसमें मैंने ग्राउंड को कनेक्ट कर रखा है ये वाला पिन को, तो आपको इसी पिन को इस प्रकार से कनेक्ट करना है और डायरेक्ट यहाँ पे कनेक्ट कर देना है। यहाँ पे ये तीन पिन जो बचा हुआ है, यहाँ पे तीन पिन बचा हुआ है, ठीक है। तो आपको इसी तीन पिन में इसका कनेक्ट कर देना है। ये रहा ग्राउंड, इसके बाद ये बीच वाला जो हमारा बेस आउटपुट करेगा और यहाँ पे बेस इनपुट होगा इसमें, ठीक है। यहाँ पे फिर मैं आपको एक बार पोटेंशियोमीटर दिखा देता हूँ कि पोटेंशियोमीटर में किस प्रकार से है और यहाँ पे किस प्रकार से है, ठीक है। तो अब देख लीजिए कि पोटेंशियोमीटर में कलर बाई कलर कैसे कनेक्शन हुआ है और इस बोर्ड में किस प्रकार से किया गया है, ठीक है। इस प्रकार से कर लेना है। उसके बाद बचा यहाँ पे पाँच वोल्ट सप्लाई का। तो पाँच वोल्ट सप्लाई का सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये जो ग्राउंड वाला वायर है उसको हम ले लेंगे, जो कि ग्रीन वाला हमारा ग्राउंड है, और उसको हम कनेक्ट कहाँ पे करेंगे, यहाँ पे, ठीक है। जो कि ये, ये जो दोनों हमारा मेन कैपेसिटर लगा हुआ है सप्लाई के लिए और उसको एक साथ जहाँ पे शॉर्ट करता है, क्योंकि यहाँ पे सीरीज में लगा होता है और ये डुअल सप्लाई से चलता है, तो ये दोनों सीरीज में लगे होते हैं। जैसे कि यहाँ पे ये माइनस है, इधर प्लस है, तो उसी प्रकार से इधर जो है हमारा प्लस है और इधर माइनस है, तो ये दोनों पिन हमारा एक साथ हमारा शॉर्ट है। यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला पिन और ये वाला पिन, तो ये दोनों कैपेसिटर के माइनस वाले पिन में, क्योंकि ये हमारा प्लस है तो उधर से हमारा माइनस होगा, यहाँ पे माइनस है, देख सकते हैं ये वाला पट्टी, ठीक है। तो ये जो हमारा कार्ड से आता है माइनस वाला पॉइंट, उसको माइनस वाले कैपेसिटर के साथ कनेक्ट करना है।
चाहे तो आप कहीं और भी कर सकते हो, यहाँ पे भी कर सकते हो। इससे क्या होगा कि हमिंग का प्रॉब्लम कम रहेगा। और जो हमारा रेड वाला बचा येलो कलर वायर जो कि पाँच वोल्ट मेन इसमें जाता है, तो ये अठहत्तर जीरो पाँच जो हमारा वोल्टेज रेगुलेटर लगा हुआ है, तो ये तीसरा नंबर पिन है। फर्स्ट नंबर पिन में हमारा इनपुट होता है बारह वोल्ट, बीच वाला ग्राउंड है, तीन नंबर पिन हमारा पाँच वोल्ट आउटपुट करेगा जो कि ऑडियो रिसीवर के लिए होता है। तो सिंपली हम यहाँ पे इसके तीन नंबर पिन में इसको कनेक्ट कर देंगे, जिससे हमारा मॉड्यूल में पाँच वोल्ट मिल जाए, ठीक है। तो यहाँ पे ही इसका कनेक्शन ज़्यादातर आपको आ, समझ में नहीं आता रहता है। तो यहाँ पे मैंने आपको आ, इस पैनल के साथ इस बोर्ड को कनेक्ट करके दिखा दिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों कि इस आर सी एस सॉकेट का हम कनेक्शन करने वाले हैं। तो सिंपली यहाँ पे फोर चैनल का यहाँ पे ये आर सी एस सॉकेट है। तो यहाँ पे ऊपर की ओर आपको तीन पिन दिखता होगा। तो एक पिन जो होता है हमारा ग्राउंड होता है और ये दोनों हमारा मेन इनपुट होता है, ठीक है, ठीक उसी प्रकार से। तो दोनों में से हम तीन तीन वायर को निकाल लेते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आर सी एस सॉकेट में कनेक्शन कर लिया है और ऊपर से देख सकते हैं तीन वायर इस साइड से और तीन वायर इस साइड से मैंने ले लिया है। तो जो हमारा लेफ्ट वाला ये दोनों आर सी एस सॉकेट रहेगा, ये मैं ऑडियो इनपुट के लिए यूज करने वाला हूँ और ये दोनों जो आर सी एस सॉकेट है ये मैं आउटपुट के लिए यूज करने वाला हूँ। तो ये ऑडियो इनपुट का जो हम कनेक्शन करने वाले दोस्तों, उसको हम सिंपली कहाँ पे करेंगे, तो ये ऑडियो रिसीवर के एक ऑप्शन दिया गया रहता है यहाँ पे ऑक्स का, ठीक है। तो बीच वाला हमारा ग्राउंड है और ये दोनों हमारा लेफ्ट राइट है। तो मैंने वायर को किस प्रकार से कनेक्ट किया है आप देख सकते हैं। जो इस वायर का जो हमारा बीच वाला पार्ट है उसको मैंने जहाँ पे सिंगल पिन है उसको मैंने ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर दिया है और बाकी आगे वाला जो दो हमारा दो पिन है, आगे वाला दो पिन है उसको मैंने इसको दोनों साइड से कनेक्ट कर लिया है। तो इससे क्या होगा दोस्तों, जो बीच वाला हमारा है ग्राउंड है और ये दोनों हमारा लेफ्ट राइट हो गया, ठीक है। तो आप देख लीजिए यहाँ पे किस प्रकार से मैंने इसको कनेक्ट कर रखा है। यहाँ पे जो ब्लू वाला कलर है दोस्तों उसको आर सी सॉकेट के बैक वाला मैंने कनेक्ट कर लिया है जो कि ग्राउंड होता है, और ये बैंगनी कलर और हरा कलर ये दोनों हमारा लेफ्ट राइट मेन इनपुट होगा। तो यहाँ पे दोनों ये दोनों साइड हो गया। तो उसको सिंपली क्या करेंगे कि यहाँ पे जो हमारा पैनल है उसके ऑक्स वाले पिन में हम इसको सिंपली इसमें कनेक्शन कर देंगे। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इस पिन को कनेक्ट मैंने यहाँ पे कर दिया है। तो जैसे ही ऑक्स मोड में इसको डालेंगे तब हमारे यहाँ पे आ, कोई भी आ, जैसे कि टीवी से हो या मोबाइल से हो, कोई कोई सा भी ऑडियो सोर्स देंगे इसमें तो वो हमारा सॉन्ग प्ले होगा, ठीक है। उसके बाद बचा ये तीन पिन, तो उसी प्रकार से मैंने यहाँ पे इसको कनेक्ट कर रखा है, जो कि बैक साइड में एक पिन जो बचा है दोस्तों उसको मैंने बीच वाले से कनेक्ट रख कर रखा है और बाकी ये जो दो आगे वाला पिन है वो हमारे दोनों साइड में कनेक्ट कर रखा है। तो अगर आप इस प्रकार से वायर को सोल्डिंग करते हैं तो आपको कनेक्शन करने में बहुत ही आसानी होगी। तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे सी एन वन जो हमारा सॉकेट है ये हमारा स्पीकर आउटपुट के लिए है। तो स्पीकर आउटपुट के लिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि बीच वाला प्रिंट तो हमारा ग्राउंड के साथ पूरा कनेक्ट गया हुआ है बोर्ड पे, लेकिन यहाँ पे ये एक दूसरे के बीच में प्रिंट कटा हुआ है। तो आपको तो ग्राउंड यहाँ पे कनेक्ट कर लेना है और स्पीकर के लिए आपको यहाँ पे करना है और यहाँ पे करना है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ करके। देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको कनेक्शन करना है। जो बीच वाला हमारा को दोस्तों ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर लेना है, यहाँ पे आप ऊपर भी कर सकते हो और जो हमारा मेन लेफ्ट राइट है उसको यहाँ पे कर सकते हो। तो इस प्रकार से हमारा बोर्ड का कनेक्शन हो चुका है। अब हम इसमें स्पीकर का कनेक्शन करते हैं। ये तो हमारा स्पीकर आउटपुट का कनेक्शन हो गया है। अब हम इसमें जो कि कैबिनेट में सेट होता है स्पीकर, उसको मैं यहाँ पे कनेक्ट करने वाला हूँ। तो यहाँ पे एक तीन इंच का स्पीकर है जो कि होम थिएटर टावर में लगा होता है। तो मैंने जहाँ पे आर सी एस सॉकेट में स्पीकर आउटपुट का कनेक्शन किया है, आप वहाँ कर सकते हो। तो उसको ग्राउंड में दोस्तों यहाँ से ले लूँगा। आप ग्राउंड जो है कहीं से भी ले ले सकते हैं यहाँ पे इस बोर्ड से। तो चलिए मैं यहाँ पे ग्राउंड को मैं यहाँ से ले रहा हूँ, ठीक है, ये वाला पिन से यहाँ से मैंने ले लिया ग्राउंड को। और उसके बाद जो स्पीकर का वायर है दोस्तों हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, ठीक है, जस्ट इसके इस वाले पिन में यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दिया है, जो कि इसके साथ जो हमारा है यहाँ पे इसमें ये प्रिंट मिला हुआ है। तो स्पीकर का कनेक्शन जो हमारा होम थिएटर टावर में है कुछ इसी प्रकार से कनेक्शन होता है। तो यहाँ पे मैंने एक ही स्पीकर यूज कर रखा है यहाँ पे। तो अगर आप दूसरा स्पीकर भी लगाना चाहते हो तो एक वायर को आप यहाँ पे लगा दीजिए और दूसरा वायर आपको ठीक इसमें लगाना है, क्योंकि एक वायर को मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर रखा है स्पीकर के साथ, दूसरे वाले को आपको यहाँ कॉमन में एक रखना है जो कि ग्राउंड है, और बाकी यहाँ पे एक रखना है, आपको इसमें नहीं रखना है क्योंकि ऑलरेडी आप इसमें कनेक्ट कर रखे हो। तो दूसरे वाले स्पीकर को आपको यहाँ पे करना है, ठीक है। मैं फ़िलहाल में एक ही स्पीकर यूज कर रहा हूँ यहाँ पे। और उसके बाद हम यहाँ पे पाँच इंच का जो सबवूफर होता है बेस के लिए मैं यूज करने वाला हूँ। तो एक पिन को हम इसको ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर रहा मेरा ग्राउंड वाला पिन, ठीक है। एक वायर को मैं यहाँ पे ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर दिया और दूसरा वाला वायर दोस्तों हमारा यहाँ पे आता है, जो कि चार नंबर पिन से हमारा ये आउटपुट होता है, ठीक है, जो कि सब ऊपर को कंट्रोल करता है। तो मैं यहाँ पे इसको कनेक्ट कर दे रहा हूँ इसके साथ, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा सब वूफर को यहाँ से आउटपुट मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे पाँच इंच का है, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों कि इसमें हम ट्रांसफार्मर का कनेक्शन करेंगे। अगर अच्छा आउटपुट लेना चाहते हैं इसमें दोस्तों तो आप बारह जीरो बारह का तीन एम्पियर का ट्रांसफार्मर इसमें यूज करें। तो यहाँ मेरे पास एक बारह जीरो बारह का दो एम्पियर है। अगर आपको अच्छा साउंड लेना है तो आप बारह जीरो बारह तीन एम्पियर का इसमें ट्रांसफार्मर यूज कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारा हो चुका है।
और अब हम इसमें बारह जीरो बारह का कनेक्शन करने वाले हैं। तो हालांकि यहाँ पे इसका प्रिंट जो है हमारे दोस्तों हमारा यहाँ पे हट चुका है, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर रखा था ग्राउंड के साथ, जो कि मैंने ऑडियो पैनल के लिए मैंने यूज किया था, तो उसको ग्राउंड के साथ साथ मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। और यहाँ पे जो बारह और बारह का वायर बचा दोस्तों, उसको हम इस डायोड के साथ कनेक्ट कर देंगे। एक डायोड जो हमारा यहाँ पे है, यहाँ पे, और दूसरा वाला हम इसमें कर देंगे, ठीक है, जो कि यहाँ पे प्रिंट आता है। तो आपको इस प्रकार से कनेक्ट कर लेना है। मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ पे जो हमारा प्रिंट है यहाँ से उखड़ गया था, जो कि ख़राब हो गया था, जो कि बारह जीरो बारह था। तो मैंने यहाँ पे बारह यहाँ पे दे दिया और एक बारह यहाँ पे दे दिया, और जीरो बारह जो दोस्तों हमारा प्रिंट है उखड़ गया यहाँ से, तो मैंने यहाँ पे दे दिया, ठीक है। तो ये इस प्रकार से इसमें सभी वायरिंग हो चुका है दोस्तों। तो चलिए अब हम इसमें सप्लाई देते हैं और इसको चेक करते हैं कि ये जो हमारा वायरिंग है हंड्रेड परसेंट वर्क करता है कि नहीं करता है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों मैं सभी वायरिंग करके पहले इसको चेक करके दिखाता हूँ। तो चलिए हम इसमें सप्लाई देते हैं। तो यहाँ पे हम इसमें अब सप्लाई देते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे सारा कनेक्शन करने के बाद जब मैंने इसमें सप्लाई दिया तब मुझे पता चला कि जो मैं बोर्ड इसमें यूज किया था उसका जो दो आईसी था हमारा ख़राब हो चुका था पहले से, मुझे पता नहीं था। तो ये जो आप पहले मैंने इस बोर्ड के साथ कनेक्शन किया था, लेकिन वहाँ पे ये जो हमारा एक बेस का और एक साउंड का जो आईसी था हमारा ख़राब था, इसलिए मैंने इस बोर्ड को हटाकर दूसरे वाले बोर्ड को लगा दिया है, जो कि दोनों सेम बोर्ड है। अगर मैं डायरेक्ट इसको बता देता तो दोस्त आप कमेंट करके बताते कि आपने बोर्ड को बदल लिया और क्यों बदला। इसलिए मैंने आपको पहले बता दिया कि जैसे ही मैंने इसके साथ सप्लाई दिया तो पता चला कि इसका आईसी ख़राब हो चुका था, ठीक है। जितना देर में मैं आईसी बदलता उतना देर में मैंने दूसरा बोर्ड को, सेम बोर्ड को मैंने यहाँ पे सोल्डिंग कर दिया, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पे इसमें सप्लाई देते हैं और चेक करते हैं। तो मैंने इसमें सप्लाई दे दिया है और देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो एलईडी लगा हुआ था ये हमारा ग्लो कर रहा है और यहाँ पे हमारा इस डिस्प्ले पे भी लाइट आ चुका है। तो चलिए यहाँ पे सॉन्ग को बढ़ाते हैं। तो दोस्तों हमारा यहाँ पे सॉन्ग बहुत अच्छा से प्ले हो रहा है और बट यहाँ पे एक छोटा सा गलत कनेक्शन हो चुका है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे हम इसका जो बेस वाले को बढ़ाते हैं तो हमारा बेस हमें कम हो जाता है और जैसे कम करते हैं तो ये हमारा बढ़ जाता है। यहाँ पे उल्टा काम कर रहा है। तो सिंपली आपको कुछ करना नहीं दोस्तों, यहाँ पे आपको करना क्या है कि बीच वाले वायर को आपको उसी प्रकार से रहने देना है और दोनों साइड वाले को आपस में बदल देना है, ठीक इस प्रकार से। जहाँ पे बैगनी था वहाँ पे आपको ग्रीन करना है और जहाँ पे ग्रीन था वहाँ पे बैगनी करना है, ठीक है। आपको आपस में बदल देना है तो अभी आपका परफेक्ट काम करने लगेगा। बीच वाले को आपको कुछ नहीं करना है, साइड वाले को आपको सिर्फ बदल देना है वायर को, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने बदल दिया है और यहाँ पे सॉन्ग को बढ़ाते हैं, फिर चेक करते हैं।
देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम एन सी एस म्यूजिक आपको, तो यहाँ पे हम इसमें यू एस बी को लगा देते हैं। तो मैंने यहाँ पे यू एस बी को लगा दिया है और यहाँ पे ये सॉन्ग प्ले हो चुका है। और ये काफ़ी अच्छा साउंड दे रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे ये सक्सेसफुल हो चुका है वायरिंग। तो अगर आपके पास भी होम थिएटर टावर का वायरिंग ख़राब हो चुका है या टूट गया हो या चूहा ने काट दिया हो या किसी प्रकार से टूट गया हो, तो आप इस प्रकार से अपना होम थिएटर टावर का फुल वायरिंग कर सकते हो। दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।